हेलो दोस्तों, RK mix entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको confession day के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसका क्या इतिहास है, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वैलेंटाइन वीक प्यार और इजहार का सप्ताह माना जाता है, जबकि एंटी वैलेंटाइन वीक उन लोगों के लिए बेहद खास होता है जो लोग सिंगल हैं या फिर जिनका रिश्ता लगभग टूटने की कगार पर पहुंच गया है। दोस्तों हालांकि एंटी वैलेंटाइन वीक रिश्ते को सुधारने का भी मौका देता है। जी हाँ, अगर आपने रिलेशनशिप में कोई गलती की है और आप पार्टनर के सामने अपनी गलतियों को स्वीकार करना चाहते हैं तो एंटी वैलेंटाइन वीक का पांचवा दिन यानी confession day का मौका अपने हाथों से बिल्कुल भी ना जाने दें। एंटी वैलेंटाइन वीक के पांचवें दिन यानी 19 फरवरी को दुनिया भर में confession day सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन प्यार ही नहीं बल्कि गुस्से, भावनाओं और गलतियों को कबूल करने का मौका देता है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ क्या है कन्फेशन। दोस्तों किसी भी व्यक्ति के लिए अपनी गलतियों को स्वीकार करना आसान नहीं होता है। इसके लिए बहुत ही साहस की जरूरत होती है। प्यार, गुस्से, नफरत की भावनाओं और गलतियों को मानकर उसे कबूल करना ही कन्फेशन कहलाता है। काफ़ी समय से मन में छिपी रहने वाली किसी चीज़ को दूसरे के सामने स्वीकार करने के लिए confession day व्यक्ति को हिम्मत प्रदान करता है। confession day सिर्फ प्यार की भावनाओं को अभिव्यक्त करने तक ही सीमित नहीं है। इस दिन आप ईमानदारी से अपनी किसी भी भावनाओं को अपने पार्टनर के सामने व्यक्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप अपनी गलतियों को स्वीकार करके अपने रिश्ते को एक और मौका कैसे दे सकते हैं। दोस्तों किसी भी गलती को स्वीकार करने के लिए आपको अपनी गलती का एहसास होना बेहद ज़रूरी है। गलती का एहसास यह बताता है कि आप अपनी गलती को लेकर प्रायश्चित करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप अपने रिश्ते में किसी तरह की गलती करते हैं जिससे आपका पार्टनर अनजान है तो आप अपनी गलतियों को confession day पर पार्टनर के सामने स्वीकार कर सकते हैं। दोस्तों अपनी गलती को माने। कई लोग गलती करने के बाद उसे स्वीकार नहीं करते हैं और अपने अहंकार में ही रहते हैं, लेकिन ऐसा करना आपके लिए ही घातक साबित हो सकता है।
अगर आप अपनी गलती को सुधारना चाहते हैं तो सबसे पहले उसे मानना होगा। अगर आपकी किसी गलती से रिश्ते में दरार आ गई है तो confession day पर उस गलती को माने और अपनी गलती को सुधारने का पार्टनर को वादा करें। दोस्तों, जाने अनजाने में गलतियां इंसानों से ही होती हैं और ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिससे कोई गलती ना हुई हो। हालांकि गलती करने से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है अपनी गलती पर माफ़ी मांगना। अगर आप अपनी गलती करने के बावजूद माफ़ी नहीं मांगते हैं तो यह आपकी बहुत बड़ी भूल हो सकती है। इसलिए confession day पर पार्टनर से गलतियों के लिए सॉरी कहें और अपने रिश्ते को एक और मौका दें। दोस्तों, अगर आपने गलती की है तो confession day पर सिर्फ उसे स्वीकार करने भर से ही काम नहीं चलेगा। आपको गलतियां स्वीकार करने के साथ साथ उससे सबक भी लेना होगा ताकि भविष्य में आप उस गलती को दोबारा ना दोहरा सकें। अगर आप अपनी गलती से सबक लेते हैं तो हो सकता है यह आपको उस गलती से कुछ सीखने को मिल जाए। दोस्तों, अगर आपके पार्टनर ने आपके सामने अपनी किसी गलती को स्वीकार किया है तो अपना दिल बड़ा कीजिए और उन्हें माफ़ कर दीजिए। गलतियों के लिए पार्टनर को माफ़ करके उन्हें एक और मौका दीजिए। इसके साथ ही यह जानने की कोशिश करें कि आखिर आपके पार्टनर से गलती हुई कैसे। गलती की असली वजह जानेंगे तो आपके लिए माफ़ करना बेहद आसान होगा। गौरतलब है कि confession day सिर्फ कपल्स ही नहीं बल्कि हर किसी को अपने अपराध, गलतियों और भावनाओं को लेकर confes करने का मौका देता है। इससे आपके मन का बोझ भी हल्का होता है और रिश्ते में समझ के साथ साथ मजबूती भी आती है। इस दिन कई लोग confession day के मैसेज और शुभकामना संदेश भेजकर भी एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं। बहरहाल, अगर आपके मन में किसी के लिए कोई भावना है या फिर आपने कोई गलती की है तो आज confession day के मौके पर आप उस गलती को स्वीकार करें या जो भी भावना है उसे व्यक्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको confession day से जुड़ी सारी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव, हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें और इस कमेंट बॉक्स में आप हमें ये लिखकर बताएं कि आपने इस confession day को कैसे सेलिब्रेट किया। आप अपने अनुभव, अपना एक्सपीरियंस हमें कमेंट सेशन में लिखकर बता सकते हैं। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।